हटेलो नमस्कार दोस्तों अब सभी का स्वाइबत है एक और नई वीडियो में हमारे साथ तो दोस्तों आज एक और हम लेके आ चुके हैं एक और नई अब डैट एक और नई वेकेंजिके साथ दोस्तों चलिए देखते हैं हमारी ओफिheen वेबसाइट पर निकल चुकिए दोस्तों इसके अंदर आपकी assistant निकल इए assistant teacher मने इनकी वेकंसी आचुकि आचुकिए और इआपकी क्वालिफिकेशन रहेने वाली qualification आपकी sposób ehad at PhD के कहीं माइअ खंगी आध मिखंब है दोस्तों वेकंसी December इसकी last date है जो job location वो है बिहार के अंदर दोस्तों चलिए जान लेते हैं आप इसके बारे में कुछ छोटी छोटी पाते की जानना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है तो जैसा कि दोस्तों यहां पर organization इसका है बिहार public service commission यहां पर देख पारें इसका organization है जिन्होंने इसको release किय है इस vacancy को जो पोस्त का नाम है मैंने आपको पहले बता दिया असिस्टेंट मॉल भी असिस्टेंट टीचर यूलिश की okay total vacancy तीन vacancy है यहां पर application start date पांच अगर पांच दिसमबर से start है and application last date यहां पर 20 दिसमबर है इसकी last date and apply mode इसका online रहेगा job location दोस्तों इसकी बिहार रह करेंगे easily आप यहां पर भी आप सारी चीजे information check कर सकते हैं जैसे यहां पर देखिए सारी information important notice सब यहां पर release होते हैं तो आपको यहां पर home page पे show कर जाएंगे बिहार public service commission की official website पे भी and हमारी government सरकारी vacancy की website पे भी चलिए अप जान लेते eligibility बारे में तो जो eligibility है वो मैंने आपको clear करी दी थी B.A.M.A.D. और PhD and master's degree होना आपके पास जरूरी है अब देख लेते हैं age के बारे में तो age यहां पर minimum age मांगी गई है वो है 21 साल दोस्तों 21 साल यहां पर minimum age मांगी गई है एंड जो vacancy detail है वो यहां पर देख लीजिए आप Malvy, Assistant Malvy की यहां पर two vacancy है Assistant Teacher English की यहां पर एक vacancy है टूटल मिला के तीन vacancy है दोस्तों application fee की बात करें तो यहां पर OBC General और EWS Candidate की यहां पर 750 रुपए यहां पर application fee रहेगी and other state की यहां पर जो भी उमीदवार रहेंगे उनके लिए यहां पर 750 रुपए ही रहेगी application fee अब बात करते हैं HTSC applicant वो भी बिहार के हैं तो उनकी 200 रुपए application fee रहेगी and बिहार applicants जो female candidate रहेगी महिला है जो करेंगे apply उनकी रहेगी यहां पर 200 रुपए application fee दोस्तों अब हम करते हैं selection process की बात तो दोस्तों यहां पर selection process आपका written examination के through and आपके interview के basis पे होने वाला है दोस्तों अब यहां पर देख लीजिए आप apply करने का process यहां पर आपके सामने हैं आप easily हमारी Google पर website search कर सकते हैं जैसे कि आप देख सकते हैं GOBT आप जैसे type करेंगे आपके Google browser Chrome browser पर या Google search पर आप यहां पर सरकारी वेकेंशी जैसे type करेंगे second number पर आपको देख जाएगी government सरकारी वेकेंशी latest Indian government jobs update तो आप इस पर जैसे notification भी देख लेते हैं तो जैसा कि अब आप notification देख पा रहे हैं बिहार लोक सेवा iOSN की यहां पर निकाली गई वेकेंशी जो है अमारी यहां पर assistant lecture वो teacher की जो पोस्त है यहां पर उसका यहां पर notification देख सकते हैं यहां जारी कर दिया गया था तो यह देख लीजिए अब हम आते हैं वापस हमारी official website तो दोस्तों मैं वीडियो में इट करते हैं लास्ट में एक ही बात कहना है आप सभी से कि अगर आप सभी ने YouTube चैनल को हमारे को नहीं किया है सब्सक्राइब तो कर लिजे सब्सक्राइब और WhatsApp और Telegram को कर लिजे जॉइन क्योंकि सब्सक्राइब नोटिफिकेशन आप ही को मिले कर लिजे बैल आइकन के क्लिक और YouTube को कर लिजे सब्सक्राइब थेंक्यू सो माच विजो एक और नई वीडियो के साथ मिलते हैं दोस्तों